जवान पठान से भी ज़्यादा हिट करेगी और हम सब देखने जाएंगे। और दुख है कि शाहरुख खान के बेटे को जिस तरह जेल में रखा गया इतने दिनों तक, तो एक पिता ही समझ सकता है, जो किसी बात की दिक्कत नहीं है, लेकिन वो शाहरुख खान के बे-, बेटे थे, एक विशेष समुदाय से थे, इसलिए टारगेट किया गया। दुख है इस बात से। चलिए, बाकी तो जवान के आने का हमें भी इंतज़ार है। तो आजकल नफरत फैलाने का, और वही जहां शाहरुख खान का बात आ जाए, नाम आ जाए, तो नाम को देखकर गंदी राजनीति की जाती है। तो ओज के लोग, गंदी सोच के लोग, गंदी राजनीति, <laughs> गंदी राजनीति अब क्या गलत फहमी में जी रहे हैं।
लोगों ने यहाँ तक कहा था कि पाकिस्तान भेज दो, गए। हाँ।
न-, हम न तब पाकिस्तान गए थे, हम लोग बाई चॉइस इंडियन हैं। हमारे पुरखे हमारे देश इसी देश में मिले हैं और हम भी मर के इसी देश की मट्टी में मिलेंगे। देश की मट्टी से हमें प्यार है। इस शाहरुख खान जी का शुक्रिया इतने सालों से देश की जनता का एंटरटेन करने के लिए। देखते हैं जवान।
क्या कहेंगे जेबा जी, एक फिल्म का ट्रेलर लॉन्च हुआ है, रिलीज किया गया है फिल्म जवान का। आपने देखा जवान का ट्रेलर, कैसा ट्रेलर लगा आपको?
हाँ, ट-, ट्रेलर अच्छा है और मुझे भी इंतज़ार है जवान को का कब रिली-, रिलीज़ हो रहा है, कब फिल्म आ रही है। और मैं एक बात आप लोगों से और बोल दूं कि मैं फिल्म को फिल्म के जैसे ही देखती हूँ, धर्म के आधार पर नहीं देखती हूँ, समाज को लड़वाने के आधार पर नहीं देखती हूँ। यह एक मनोरंजन का चीज़ है, मनोरंजन के चीज़ को मनोरंजन के जैसे ही देखना चाहिए। और मैं उन लोगों से भी अपील करती हूँ जो फिल्म में भी राजनीति खोज लेते हैं और फिल्मों में भी धर्म को निकाल देते हैं, तो कम से कम फिल्म को और जो ये सब मनोरंजन के लिए चीज़ें बनती हैं, इसको, इससे तो धर्म को दूर रखा जाए, इससे तो नफरतों को दूर रखा जाए। जैसे कि अभी, अ, बहुत सारी आजकल तो पहले तो जो मूवियाँ आती थी, पहले के फिल्मों में भाईचारा को बढ़ाने के लिए देशभक्ति होती थी, लेकिन आजकल के फिल्मों के माध्यम से भी देश में जहर घोला जाता है, दो समुदायों में जहर घोला जाता है। तो मैं लोगों से अपील करती हूँ कि फिल्म मनोरंजन का चीज़ है, इसको मनोरंजन तक ही सीमित रहने दीजिए, इससे नफरतें मत फैलाइए।
लेकिन एक डायलॉग है जवान फिल्म के ट्रेलर में कि बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से तो पूछ ले, इस टाइप से। तो लोग कह रहे हैं कि उनके जो बेटे पहले अरेस्ट हुए थे ड्रग मामले में, समीर वानखेड़े के लिए डायलॉग है।
<laughs> हाँ जी, सही बात है। बहुत दुख है कि शाहरुख खान के बेटे को जिस तरह जेल में रखा गया इतने दिनों तक, तो एक पिता ही समझ सकता है जो अपने बच्चे को इतने प्यार से, किसी बात की दिक्कत नहीं है, लेकिन वो शाहरुख खान के बे-, बेटे थे, एक विशेष समुदाय से थे, तो इसलिए टारगेट किया गया।
इसलिए टारगेट किया गया।
दुख है इस बात से। चलिए, बाकी तो जवान के आने का हमें भी इंतज़ार है और देखेंगे। ए,
लेकिन लोगों को कहीं डर है कहीं पहले ऐसी कंट्रोवर्सी ना हो जाए, जैसे दिखा दिया गया कि इस एक धर्म की भावनाएं आहत हो रही हैं इस फिल्म से।
कैसे जवान
पठान में जैसे
भगवा, भगवा कलर वाला पठान फ़िल्म को लेकर।
नहीं नहीं, ये सब तो एक स्टंट है, मैं बोल रही हूँ ना, ऐसे तो बहुत सारे फ़िल्मों में भगवा कलर पहन के डांस करती हैं, लेकिन कोई बात नहीं होता है, कुछ भी नहीं। लेकिन ये तो आजकल नफरत फैलाने का, और वही जहाँ शाहरुख खान का बात आ जाए, नाम आ जाए, तो नाम को देखकर गंदी राजनीति की जाती है। तो ओछे लोग, गंदी सोच के लोग, गंदी राजनीति <laughs> गंदी राजनीति, अब क्या बोला
लोगों ने यहाँ तक कहा था कि पाकिस्तान भेज दो भक्तों ने कहा।
फ़िल्म फ्लॉप करवा देंगे, पाकिस्तान भेज देंगे, ऐसी बातें हो रही थी उस वक्त।
जाए। तो ज, तो वो फ़िल्म ने क्या किया पता होगा ना, इन लोगों का
रिकॉर्ड कायम कर
लेकिन मुसलमानों को पाकिस्तान भिजवाने की बात फ़िल्म को लेकर हो जाती है तो आपको क्या लगता है कि ऐसे लोग हैं?
अच्छा रिकॉर्ड कायम कर दिया। या, ये लोग गलत फहमी में जी रहे हैं।
हाँ।
हम न तब पाकिस्तान गए थे, हम लोग बाई चॉइस इंडियन है, हमारे पुरखे हमारे देश इसी देश में मिले हैं और हम भी मर के इसी देश की मट्टी में मिलेंगे। <coughs> ये देश की मट्टी से हमें प्यार है, इस देश को आज़ाद कराने में हमारे पूर्वजों ने अपने जान की आहुति दी है, खून बहाया है।
वायरल हो रहा है कि शाहरुख खान की फ़िल्म में फ़िल्म नहीं होती है, वो फेस्टिवल होता है। बाकी और स्टार की जो है वो फ़िल्म होती है, इसका त्योहार होता है, फेस्टिवल होता है।
त्यौहार।
चलिए, सब कलाकार हैं, सबके अपने अपने सभी में टैलेंट होता है, हम सभी की कद्र करते हैं, सभी कलाकार की। ये नहीं कि शाहरुख खान मुसलमान है तो हम इसलिए खान उनके नाम के आगे नहीं, हमें सभी अपने देश के कलाकारों की हम इज्जत करते हैं।
तो ये जवान जो है पठान से ही बड़ी हिट होगी क्या?
ज़रूर ऐसे तो सोचते हैं कि जवान पठान से भी ज़्यादा हिट करेगी और हम सब देखने जाएंगे। ज़रूर इंतज़ार है शाहरुख खान जी का। शुक्रिया इतने सालों से देश की जनता का एंटरटेन करने के लिए। और चलिए इंतज़ार है, देखते हैं जवान।